नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो Maldives है, Maldives में योग दिवस पर यानी कि 21 जून को जो वहां पर पूरे देश के, पूरी दुनिया के अंदर योग दिवस यानी Yoga Day जो सेलिब्रेट किया जा रहा था, तो Maldives में भी एक स्टेडियम में योगा दिवस सेलिब्रेट किया जा रहा था। वहां पर कुछ लोग योग करने के लिए आए हुए थे, लेकिन उनके ऊपर जो इस्लामिक चरमपंथी हैं यानी इस्लामिक कट्टरपंथ यानी अपने ही धर्म को ऊपर रखने वाले और किसी को कुछ समझने ना वाले जो कट्टरपंथ जो लोग हैं, इन्होंने क्या किया, जो, जो यहाँ पर योग कर रहे थे इनके ऊपर हमला करने के लिए ये आ गए थे। यहाँ पर आप देखेंगे ना तो ये देखिए इन्होंने झंडे ले रखे हैं, ये जो लोग हैं यहाँ पर, और ये देखिए ये अपनी जो है मैट्रेस लेकर उठ रहे हैं, ये लोग यहाँ पर योगा कर रहे थे। अब ये वीडियो मैं आप लोगों के लेकर भी आया हूं कि आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर ये हुआ कैसे है और ये लोग आ रहे हैं कैसे, लोगों को धमका रहे हैं, वहां से भगा रहे हैं। अब यहाँ पर इन्होंने विरोध क्यों किया, इसका रीजन भी आप लोगों को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। और योग दिवस की जब बात चली गई है तो इससे रिलेटेड जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन तमाम चीजों को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, जो एक ग्रुप का लिंक है, उस ग्रुप का नाम है Self Study, जिसपे आप पढ़ रहे हैं एक्चुअल में उसकी नाम से एक ग्रुप भी है टेलीग्राम पर। तो आप ये लिंक जो है वो सीधा आपको इस, इस ग्रुप पे लेकर जाएगा, वहां पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। इसकी क्या जितनी भी मैं करंट इश्यूज करवाता हूं उन सबकी पीडीएफ आप लोगों को वहां पर प्रोवाइड करवाई गई है। खैर अब स्टार्ट करते हैं। आप यहाँ पर इंडियन एक्सप्रेस, द हिंदू, इन न्यूज़पेपर की अगर आप कटिंग देखते हैं तो देखिए, protesters attack yoga day event in Maldives. Maldives में जो प्रोटेस्टर थे, प्रोटेस्टर किसके भैया, किसका जो ये विरोध करने बैठे थे, जो इन्होंने attack कर दिया, खैर इसको भी डिस्कस करेंगे। तो जो प्रोटेस्टर थे उन्होंने attack कर दिया योगा दिवस के ऊपर Maldives में। यहाँ पर mob storm yoga day event in Maldives, यानी Maldives में जो Yoga Day सेलिब्रेट किया जा रहा था उसके ऊपर जो मोब है यानी भीड़ ने आकर वहां पर हुड़दंग मचा दिया। अब यहाँ पर ये देखिए International Yoga Day, जो एक्सट्रीमिस्ट मोब, जो यहाँ पर कहेंगे जो एक्सट्रीमिस्ट है, जो इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट हैं, इन्होंने यहाँ पर yoga event के ऊपर हमला कर दिया था। ये देखिए ये एक वीडियो की फुटेज ही है यहाँ पर, और यहाँ पर ये जो लोग हैं ये बैठे हैं योगा कर रहे हैं, लेकिन यहाँ से देखिए इनकी एंट्री हो रही है। खैर इसके लिए मैं आपको इस वीडियो से अच्छे समझ में आएगा, इस वीडियो को यहाँ पर मैं आपके लिए प्ले करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपके सामने ये जो लोग आ रहे हैं ना, ओके, हम्म, ये देखिए यहाँ से ही आगे। अब यहाँ पर ये लोग बैठे हैं, इनको भगा देंगे ये।
मारना शुरू कर दिया, इनको धमकाना शुरू कर दिया, डराना शुरू कर दिया। फिलहाल ये एक तरीके से टेम्पररी हुआ था, बाद में इसको वापस रिज्यूम कर दिया गया था, हाथ हालात को जल्दी से काबू में कर लिया गया था। अब यहाँ पर बात आती है कि ये इनका कहना यह था कि जो योगा है वो Islam में हराम है, Islam में किया नहीं जाता। खैर अब ये अलग बात है, इनकी अलग ही सोच आ रही है कि जो लोग जो हैं यहाँ पर योगा को जो कि एक तरीके से, अरे एक मिनट ये चल गया क्या, हाँ यहाँ पर देखिए मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, यहाँ पर जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इन्होंने तुरंत इस चीज़ के ऊपर कार्रवाई की और कहा कि हम इसके ऊपर जल्दी से जल्दी कार्रवाई करेंगे, पुलिस जांच बिठाएंगे इसके ऊपर। ये जो इब्राहिम मोहम्मद सोहिल हैं, सोले सोले हैं, जो ये प्रेसिडेंट है Maldives के, इन्होंने कहा कि एक इन्वेस्टिगेशन होगी, जो भी ये चीज़ हुई है, ये जो हरकतें हुई हैं यहाँ पर स्टेडियम में जो लोग पीसफुली योगा दिवस मना रहे थे उनके ऊपर जैसे ये चीज़ें की गई हैं, इसकी डेफिनेटली इन्वेस्टिगेशन होगी। और ये तुरंत चीज़ें टेम्पररी तौर पर हुई थी, फिर वापस इसको रिज्यूम कर दिया गया था, मतलब इस मोब को पीछे हटाकर वापस योगा दिवस जो है वापस सेलिब्रेट किया गया था। अब यहाँ पे देखिए सिद्धांत सिब्बल जो है इन्होंने कहा था कि after temporary disruption by the extremist mob, मतलब कि एक टेम्पररी हुआ था, बाद में इसको रिज्यूम किया गया था। अब यहाँ इसके पीछे रीजन जो निकल कर आ रहा है वो ये भाई साहब है भाई, इन्होंने India आउट के नाम पर विपक्ष की सियासत, मतलब कि इन्होंने Maldives के अंदर गो India के इस तरीके से नारे या फिर कहें कि एंटी India कैंपेन उन्होंने फुल ऑन चला रखे हैं। रीजन क्यों है, देखिए अपनी टी शर्ट पे भी लिख रखा है India आउट। रीजन क्या है भाई, रीजन ये है कि ये पूर्व यानी पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन यानी पहले राष्ट्रपति हुआ करते थे और ये भारत के समर्थक नहीं थे। अभी के जो राष्ट्रपति हैं सो, सोले, वो क्या हैं कि वो भारत समर्थक हैं, ये भारत समर्थक नहीं थे। अब कहा जाता है, इनके द्वारा कहा जाता है कि भारत सरकार ने या भारत ने कुछ ऐसी हरकतें करी जिनकी वजह से ये प्रेसिडेंट के पद से हट गए, इसलिए ये अब भारत के विरुद्ध हो गए। अब इनके जो चाहने वाले जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, ये जहां जहां जाते हैं जहां पर India कैंपेन, जो भी India से रिलेटेड चीजें होती हैं, इनका विरोध करना शुरू कर देते हैं। तो अपने चाहने वालों को लेकर आ गए ये कहने कहते हुए कि चलो भाई आप लोगों को एक तरीके से ये समझाते हैं कि Islam में क्या हराम है और क्या नहीं है। और इन्होंने कहा कि योग करना जो है वो Islam में हराम है और लोग इनकी बातों में आते हुए पहुंच जाते हैं स्टेडियम में और लोगों को भगाना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर जो सत्ता है, जिन्होंने सत्ता पक्ष में जो Maldives के अंदर जो करंट प्रेसिडेंट है, उन्होंने कहा है कि ये जो विपक्ष है इसको चीन से समर्थन प्राप्त है, यानी चीन से इनको एक तरीके से पैसे मिलते हैं और इसलिए ये भारत का फुल ऑन विरोध भी करते हैं। देखिए यहां पर हुआ है कि anti India campaign in Maldives possibly sponsored by China, ये China के द्वारा स्पॉन्सर भी किया जाता है।
खैर, अब बात आ जाती है कि योगा दिवस, इससे रिलेटेड जो भी हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी क्वेश्चन बनते हैं हम उनको देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये eighth, eighth international yoga day था, 21 जून 2022 को ये एट्थ मनाया गया था, सेलिब्रेट किया गया था पूरी दुनिया के अंदर। इसकी जो थीम रखी गई थी Yoga for Humanity. अब आप देखिए Yoga for Humanity यानी मानवता के लिए इसकी थीम रखी जाती है। और यहाँ पर इस्लामिक चरमपंथी कहते हैं कि ये Islam में हराम है, हमें ये नहीं करना चाहिए क्योंकि Islam इसकी, अ, एक तरीके से इजाजत नहीं देता है। अब आप सोचिए, आप अगर कराटे सीखने जाते हैं, आप बॉक्सिंग सीखने जाते हैं, आप अपने, अपने, अपने शरीर को, आ, मतलब हेल्थी रखने के लिए, मेंटली फिट रहने के लिए, है फिजिकली फिट रहने के लिए कुछ भी गेम करते हैं, तो क्या आप उसके अंदर धर्म ढूँढने लग जाएंगे? अरे मैं कल को कराटे सीख रहा हूं तो मैं ये थोड़ा ना देखूंगा अरे कराटे तो किसी दूसरे देश में आया था, ये उस देश में इस धर्म को फॉलो किया जाता था, तो मैं अभी जो है इस धर्म को फॉलो नहीं करना चाहता तो इसलिए कराटे नहीं सीखूंगा। तो ये कहाँ की सोच आ जाती है? तो इस तरीके की सोच हमें देखने को मिल रही है Maldives में। अब what is historical background and significance, मतलब कि क्या इंपॉर्टेंस है, क्या बैकग्राउंड है योगा का, एक बार ये देख लेते हैं। देखिए, जो ये आइडिया था कि इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मनाया जाएगा, ये भारत के द्वारा ही, अ, प्रपोज किया गया था। 69 सेशन हुआ था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर, जो 2014 में होता है। तो यहाँ पर भारत सरकार ने कहा था कि एक इंटरनेशनल योगा दिवस भी जो बनाया जाए, और यूएन ने इसकी सराहना भी की थी और वहां पर इसको घोषित किया था कि 21 जून दो, इक्कीस जून को क्या होगा, हर साल 21 जून को इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मनाया जाएगा। और ये दिसंबर 2014 में इसको रेजोल्यूशन को पास कर दिया गया था। और सबसे पहला जो योगा दिवस था वो भारत के अंदर ही 2015 में राजपथ दिल्ली में मनाया गया था, जहां पर दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए थे। एक तो ये था कि सबसे दुनिया का सबसे बड़ा योगा सेशन था जिसके अंदर 35,985 लोग, अ, इसमें शामिल हुए थे और 84 नेशनलिस्ट पार्टिसिपेटेड इन इट। तो यानी कि दो Guinness world record, अ, फर्स्ट डे ही, अ, अचीव किए थे। अब योगा के इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है? देखिए, योगा जो आप जानते हैं कि एक एंशिएंट हमारे टाइम में प्राचीन समय से ही हमा-, हमारे देश के अंदर ये प्रचलित है, जो फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल इसके लिए किया जाता है, जो भारत के अंदर ही इसकी उत्पत्ति हुई है। योगा जो है वो संस्कृत का एक वर्ड है जिसका मतलब होता है यूनाइट या ज्वाइन करना। क्या ज्वाइन करना? आपके शरीर को आपकी कॉन्साइंसनेस से, मतलब के मस्तिष्क के, उससे यूनाइट करना, उसको ज्वाइन करना, इसका काम होता है। और ये आज की डेट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है, पूरे अक्रॉस वर्ल्ड में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। इवन अब हम देखते हैं ना साइको सोशल केयर के अंदर या कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स हैं, क्वारंटाइन के अंदर हैं, उनके लिए योगा जो है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा था। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा था कि जो इसके मेंबर्स हैं उनको योगा प्रैक्टिस करनी चाहिए। और इवन इन्होंने ग्लोबल एक्शन प्लान के अंदर इस एक्टिविटी को इन्वॉल्व भी किया था। तो 2018 से 2030 के अंदर इस योगा को यहाँ पर इन्वॉल्व भी किया गया था। अब योगा जो Yoga Day है, इसका Yoga Day बनने से क्या इसके महत्वपूर्ण हमारे सामने तथ्य आते हैं उनको देख लेते हैं। देखिए जो International Yoga Day है वो एक तरीके से पूरी दुनिया के अंदर उसको मनाया जाता है कि यूएन ने उसको सैंक्शन कर आ, मतलब कि यूएन ने उसको मान्यता दे रखी है, तो हर कोई जानना चाहेगा इसके अंदर क्या बेनिफिट है क्या नहीं है। तो वहां पर पूरी दुनिया के अंदर इसको जब मनाया जाता है तो एक तरीके से फिजिकल, मेंटल, इनकी फिटनेस के लिए लोगों को बताया जाता है कि कितना हेल्पफुल है yoga. International day of yoga जो है इसका एम यही है कि लोगों को एक तरीके से उनकी मन की शांति, सेल्फ अवेयरनेस, इन सब चीज़ों को वो उन तक पहुंचाए, स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट वो वहां पर वो प्रोवाइड करवाए। योगा से ये सब चीज़ें बेनिफिट होती हैं। अब इससे रिलेटेड चीज़ें बात कर लेते हैं, इनिशिएटिव बात कर लेते हैं कि जो भारत सरकार ने चलाई है। देखिए एक तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एम योगा ऐप जो है वो लॉन्च की थी, जिसका जो मेन मकसद है वन वर्ल्ड वन हेल्थ, इस प्रोग्राम को आगे लेके जाना। और ये जो ऐप है वो कोलैबोरेट करती है, कोलैबोरेशन इसका हुआ है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ, साथ ही साथ ministry of Ayurveda, yoga of naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy and ministry of AYUSH के अंडर जो आती है, इन सब के साथ इसका कोलैबोरेशन है। साथ ही साथ इस इंटरनेशनल डे के ऊपर एक न्यू वेबसाइट भी जो है वो लॉन्च की गई थी। इस वेबसाइट को काफ़ी सारे अलग अलग पोर्टल के साथ इसको लिंक किया गया था, जैसे स्वच्छ भारत हो गया, मेक इन India कैंपेन हो गया, इनके साथ जो Yoga Day के ऊपर जो जो वेबसाइट लॉन्च की गई थी इन सब के साथ इनको लिंक किया गया था। इसके अलावा योगा को एक तरीके से डिसिप्लिन के तौर पर इसको पहचाना गया। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स ने जो कैटेगराइज किया था अलग अलग स्पोर्ट्स को, यानी उनमें से छांटा था डिसिप्लिन के लिए, और जो सबसे प्रायोरिटी के अंदर निकल के आती है वो योगा निकल के आती है, और इसलिए सितंबर 2015 में इसको रिकॉग्नाइज किया गया था sports a yoga as a sport discipline के तौर पर। अब यहाँ पर कॉमन योगा प्रोटोकॉल, यानी कि देखिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने कॉमन योगा प्रोटोकॉल ये एक लिस्टेड जो यामा, नियामा, आसना, इन सबको मतलब कि जो पॉपुलर योगा है इनको सामने लेकर आए थे। वोकेशनल एजुकेशन कोर्स के अंदर इस योगा को लॉन्च किया गया था। देखिए beauty and wellness sector skill council, इन्होंने वोकेशनल एजुकेशन कोर्स के अंदर योगा को सीबीएसई स्कूल के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया था, ताकि यहाँ पर लोगों को एक तरीके से स्किल सिखाई जा सके, उनको ट्रेन किया जा सके। इवन वेरियस स्किल इनिशिएटिव के अंदर जो योगा इंस्ट्रक्टर हैं उनको सिखाया जाता है, उनकी स्किल के ऊपर काम किया जाता है, जो प्रधानमंत्री कुशल विकास योजना के अंडर आती हैं। इन तमाम बातों को आपको मतलब ये सारी लिखी लिखाई मिल जाएंगी, ऐसा नहीं है कि आपको लिखना पड़ेगा, पर लेकिन ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कहाँ इसका यूज़ किया जा रहा है। फिट इंडिया मूवमेंट में इसका काफ़ी बड़ा योगदान है। Yoga is also a part of fit India movement के अंदर इसका बहुत बड़ा योगदान हमें देखने को मिलता है, क्योंकि एक्टिविटी के अंदर हर स्पोर्ट्स के अंदर हमें कहीं ना कहीं योगा का महत्वपूर्ण योगदान हमें देखने को मिल रहा है।
उम्मीद करता हूं कि आपको योगा से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होंगी, कब शुरू किया गया था, पहला कब था और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसको पूरी दुनिया के अंदर क्यों मनाया जाता है, रीज़न आपको सब अच्छे से पता चल गए होंगे। अब वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से इस वीडियो की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं, इवन चैनल को भी शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ। Thank you for watching this video.